हमारी आज की मेहमान है जानी मानी स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर नूतन डिमरी गैरोला। डॉक्टर गैरोला बहुत अच्छी साहित्यकार भी हैं और वो बहुत खूबसूरत कविताएँ और कहानी भी लिखती हैं। लेकिन उनसे हमारी आज की बातचीत का विषय है महिलाओं में थकान और कमजोरी, कारण और निदान। डॉक्टर साहब, ज़्यादातर जो महिलाएँ होती हैं वो हमेशा इस बात की शिकायत करती हैं कि वो बहुत कमजोरी महसूस कर रही हैं या फिर वो थकान महसूस कर रही हैं। क्या कारण है कि महिलाएँ इस तरह की शिकायत करती हैं?
जी, इसका एक कारण भी हो सकता है और अनेक कारणों का मिला जुला स्वरूप भी हो सकता है। ओपीडी में आई हुई महिलाओं में 80 प्रतिशत से ऊपर महिलाएँ जो हैं वो अन्य कंप्लेंट्स के साथ थकान की शिकायत करती हैं। कुछ महिलाएँ सिर्फ थकान को लेके आती हैं। जहाँ तक हमारे भारतीय परिवेश में महिलाओं की बात है, जो हमारा सोशल जो ढांचा है उसमें महिलाओं के ऊपर वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, उनकी जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा हैं। हमारा समाज काफ़ी कुछ बदल चुका है, महिलाओं के फेवर में काम कर रहा है, वरना तो महिलाओं को भोजन में भी वो वह जगह नहीं थी भोजन प्राप्त करने में भी, जो कि उसके कंपैरिजन में पुरुषों को मिलती थी। और खाना बनाने की ज़िम्मेदारी भी महिलाओं को होती थी। कई बार खाना नहीं बचता था तो उसको यह भी नहीं बताना होता था कि खाना नहीं बचा क्योंकि उसको सबको भोजन देना है, तो वो जो बचा खुचा होता था वो खाती थी। तो महिलाओं के खाने में ये स्थिति रही है, तो वो स्थिति बदल तो गई है, लेकिन न्यूट्रिशियस डाइट फिर भी महिलाओं को इतनी मिलती नहीं है। फिर उनकी बॉडी डिमांड भी ज़्यादा है न्यूट्रिशन के लिए, क्योंकि उनको मेंसेस होती है हर साइकिल में और आगे चल के प्रेगनेंसी होती है, लैक्टेशन भी महिलाओं को होता है, तो उनके लिए जो फूड में जो न्यूट्रिशन की वैल्यू है वो ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। उसकी कमी के चलते जो नॉर्मल वर्क होता है उसी में उनको थकान लग जाती है।
जी जी।
और फिर कुछ अवेयरनेस की कमी होती है, जैसे कि टीन एज में लड़कियों को आयरन फोलिक एसिड की गोलियाँ टीन एज में भी दी जानी चाहिए, यूजुअली वो दी नहीं जाती है क्योंकि उस समय उनका शरीर का विकास होता रहता है, उस समय उनको मेंस्ट्रुअल साइकिल भी शुरू होती है।
जी। इसके अलावा कुछ ऐसी बीमारियाँ भी हैं जो सामान्यतः पता नहीं होती हैं या पता भी होती हैं तो उसमें कुछ न्यूट्रिशन ज़्यादा देना चाहिए लेकिन नहीं मिल पाता है।
थकान एक बहुत छोटा सा सिम्टम है जो कि आता है, महिलाएँ थकान लेके आती हैं, लेकिन थकान के पीछे कई कारण होते हैं जिसका कि एवेल्यूएट करता है डॉक्टर। अगर वो क्रॉनिक थकान लगातार लंबे समय तक थकती हैं तो बहुत सारी बीमारियां हैं, थायराइड हो सकता है उसको, थायराइड में भी थकान लगी रहती है, काम करने का मन नहीं करता है। पहला कॉज तो एनीमिया ही है, क्योंकि 52% नॉन प्रेग्नेंट गर्ल्स और लेडीज़ जो हैं उनको एनीमिया होता है, लेकिन उसके लक्षण और कुछ पता नहीं चल पाते, सिर्फ थकान लगती है या कभी थोड़ी घबराहट होती है। डायबिटीज़ होता है या कभी-कभी इसी तरह की अन्य दवाइयाँ इनके सेवन से भी थकान लग सकती है। कैंसर में थकान लगती है, ट्यूबरकुलोसिस है, डायग्नोस हुआ नहीं है लेकिन मरीज़ को तो थकान महसूस होती है, सांस की कमी लगती है, ब्रोंकाइटिस है, इस तरह की क्रॉनिक डिजीजेस हैं, रीनल फेलियर है या थकान लगती है।
बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ भी हो सकती हैं कि जिनकी वजह से उन्हें थकान लग रही है, ये किसी गंभीर बीमारी के लक्षण भी हो सकते हैं।
हम्म। जी। भी हो सकते हैं।
तो अगर किसी भी महिला को थकान लग रही है या उन्हें कमजोरी महसूस हो रही है तो उन्हें सबसे पहले क्या करना चाहिए?
नॉर्मल बात है कि अगर उसने ज़्यादा काम कर लिया और वो थक रही है तो उसे रेस्ट लेना चाहिए, पानी पी लेना चाहिए, क्योंकि डिहाइड्रेशन से भी थकान लगती है। और ऐसी घटना सुनी है, देखी है, जिसके बाद कि उसको स्ट्रेस हुआ और उसकी वजह से उसको थकान हुई है, तो उसको अपने को, अपने मन को डाइवर्ट करना चाहिए। या उसको कोई हॉबी है जैसे, तो उसमें उसको तल्लीन, कोई गायकी है या हारमोनियम बजा ले, लेखन है या कुछ अच्छा है, या मेडिटेशन कर ले और आ, कुछ खा ले। एक सिंपल सी चीज़ें जो कि आदमी को पता चल जाती हैं कि मैंने काफ़ी घंटों से खाना नहीं खाया, तो उसको कुछ खा लेना चाहिए। तो अगर इससे थकान ठीक हो जाती है तो ठीक है, नहीं हो रही है तो उसको डॉक्टर के पास राय लेने जाना चाहिए।
आपने बताया कि अपनी दिनचर्या बदल सकते हैं, इसके अलावा जो उनका भोजन है उसमें भी बदलाव ला सकते हैं और थोड़ा सा अगर वो न्यूट्रिशियस डाइट लेती हैं तो उससे काफ़ी हद तक ये कमी दूर हो सकती है, ये कमजोरी।
हम्म या स्लीप हाँ। हाँ। लॉन्ग टर्म में अगर वो अच्छा हेल्दी डाइट लेगी तो उसके शरीर में सभी चीज़ों का मिनरल्स है, कैलोरीज उसको रेगुलर मिलेगी, प्रोटीन मिलेगी, मसल्स में ताकत होगी, तो इसकी वजह से जो है उसका हेल्थ तो अच्छी रहेगी। लेकिन अगर कोई व्यक्ति अपनी डाइट में बार बार उसको मीठा खाने की आदत है, वो बार बार मीठा खाता है, तो स्वीट एकदम तेज़ी से कैलोरीज बढ़ाता है। और तेज़ी से कैलोरीज तो इंस्टेंट उसको कैलोरी मिलेगी, लेकिन उसमें इंसुलिन भी बढ़ जाता है और वो बार बार ले रहा है, तो इसमें एक तरह के स्पाइक्स आते हैं ब्लड में इंसुलिन और इसके कैलोरीज के, जिसकी वजह से फिर उसको थकान लगने लगती है। तो डाइट में बार बार शुगर का लेना, बहुत फ्रीक्वेंट लेना ठीक नहीं है, और उसकी जगह पे फाइबर्स डाइट जो होती है वो अच्छी होती है, उससे स्लो मोड में जो है कैलोरीज मिलती हैं और थकान नहीं बनती है।
अगर लगातार थकान है जैसा आपने बताया तो डॉक्टर से एडवाइस लेना ये बहुत ज़रूरी है।
जी जी जी।
क्या कुछ ऐसे टेस्ट हो सकते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं कि वो खुद करा लें और उसके आधार पर दिनचर्या में परिवर्तन ले आएं?
जो बहुत सिंपल बेसिक लेवल के टेस्ट हैं वो वो करा सकती हैं वो, जैसे कि हीमोग्लोबिन परसेंटेज है अपना देख सकती हैं, ब्लड शुगर देख सकती हैं, कहीं उनको इन्फेक्शन तो नहीं, यूटीआई है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आम होता है महिलाओं को, यूटीआई तो नहीं है, यूटीआई क्रॉनिक यूटीआई में भी एनीमिया डेवलप हो सकता है, तो यूटीआई देख सकती हैं, ब्लड प्रेशर नपवा सकती हैं, ये सिंपल चीज़ें तो वो कर सकते हैं घर। फीवर भी देख सकते हैं। जी।
अगर किसी महिला में खून की कमी हो गई है तो किस तरह की उन्हें डाइट लेनी चाहिए और क्या-क्या चीज़ें उन्हें करनी चाहिए?
एनीमिया डाइटरी इंटेक सफिशिएंट ना होने से होती है, लेकिन इसके अलावा जैसे हुकवर्म इन्फेस्टेशन है, पेट में कीड़े हैं, या कोई क्रॉनिक कहीं ब्लीडिंग हो रही है, या मेंसेस ज़्यादा है, फाइब्रॉइड यूट्रस है, या किसी को पाइल्स हैं, इस तरह की डिजीज़ भी साथ में है। क्रॉनिक होने पे इन, इनकी वजह से या एक्लोरहाइड्रिया होता है जिसमें कि एसिड कम बनती है लेकिन इसकी वजह से एनीमिया हो सकता है। तो एनीमिया के कारण तो बहुत हैं, लेकिन जो असंतुलित भोजन की वजह से होता है उसके लिए एक तो आयरन रिच डाइट होनी चाहिए, प्रोटीन रिच डाइट होनी चाहिए, फोलिक एसिड या विटामिन होने चाहिए, क्योंकि इन सब की ज़रूरत पड़ती है ब्लड बनने के लिए। तो मैं कहूँगी कि जैसे सोयाबीन है, दालें हैं, गुड़ है, गुड़ और चना बीच में अगर डाइट के अलावा एक्स्ट्रा बीच में थोड़ा सा ले लें, प्रेग्नेंट लेडीज़ विशेष तरह दही में अपने आप एक केसिन होता है, प्रोटीन, चने की दाल बेसन होता है, वो उसकी भी प्रोटीन, दो किस्म की प्रोटीन का मिक्सचर आयरन की कढ़ाई में बना के उसको लें। तो डाइट में फ्रूट्स लें, सभी किस्म के जो मौसमी फल होते हैं, हरी सब्जी है आयरन के लिए, चिकन, मटन और एग्स हैं, तो ये जो है प्रोटीन और उसके लिए काफ़ी ठीक रहेंगे। ब्रेकफास्ट ले रहे हैं और दिन का खाना ले रहे हैं, रात का खाना ले रहे हैं। रात का खाना थोड़ा हल्का लें, लेकिन इन तीन के अलावा सप्लीमेंट्री डाइट्स भी होनी चाहिए बीच में।
बहुत सारी महिलाएँ बहुत ही वेट कॉन्शियस होती हैं, वो बहुत बार डाइटिंग करती हैं। पहली बात तो ये है कि डाइटिंग करनी भी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अगर महिलाएँ करती भी हैं तो किस तरह से करनी चाहिए, क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए कि उनको बहुत कमजोरी या थकान महसूस ना हो?
महिलाएँ आजकल वाकई में जो ब्यूटी कॉन्शियस हो गई हैं और अपनी ब्यूटी के लिए लड़कियाँ कर रही हैं और वो इतना ज़्यादा इसको गहराई से गंभीरतापूर्वक, क्या गंभीरता से भी ज़्यादा उसमें लेती हैं कि उनको एक डिजीज़ लेवल पे चली जाती हैं। उनको मतलब उनके दिमाग में एक चीज़ बैठ जाती कि खाना कम लेना है, तो उनको भूख लगना स्वतः ही कम हो जाता है। और ऐसे में कि मसल्स की पूरी हाइपोट्रॉफी हो जाती है, मसल्स सूख जाती हैं। तो डाइटिंग करनी है तो बहुत ही सुरक्षित तरीके से करें ताकि आपको कैलोरीज का भी जितनी ज़रूरत है शरीर को मिनिमल रिक्वायरमेंट है वो वो मिलना चाहिए। खूब सब्जियां लें, खूब दालें लें, क्योंकि प्रोटीन तो चाहिए। कैलोरीज के लिए आप फैट और जो मीठी चीज़ें हैं उसको कम कर सकती हैं।
सामान्यतः जो महिलाएं होती हैं वो ओवरबर्डन होती हैं, बहुत सारे उन्हें काम होते हैं और बहुत सारी तो कामकाजी महिलाएं होती हैं, उन्हें तो दोहरी जिम्मेदारी निभानी पड़ती है, वो घर पर भी काम करती हैं और बाहर तो करती ही करती हैं। लेकिन इतना काम करने के बावजूद भी कहा जाता है कि एक्सरसाइज करनी चाहिए, घूमना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी होता है इतना काम करने के बावजूद, और उसका अलग कुछ महत्व होता है।
जी, असल में ये जो घर की बहुत सारे काम करती हैं महिलाएं, वो एक बंद इन्वायरमेंट में करती हैं और वो हर तरह के मसल्स पे तो एक्ट नहीं करती हैं। तो यूजली आपने देखा होगा घर में काम करते हैं, किचन में लगे हुए हैं, लेकिन महिलाएं मोटी हो जाती हैं। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, एक्सरसाइज से थकान मिटती है। तो अपने थकान को मिटाने के लिए और अपने मसल्स को टोन अप करने के लिए, जॉइंट्स को करने के लिए एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, थोड़ी थोड़ी होनी चाहिए।
कई बार महिलाएँ बहुत मानसिक दबाव में होती हैं, मानसिक समस्याएँ होती हैं, ये भी एक कारण है इस थकान और कमजोरी का।
जी बिल्कुल, ये बहुत बड़ा कारण, एनीमिया जितना बड़ा कारण है, क्योंकि महिलाओं से हमेशा समाज ने बहुत एक्सपेक्ट किया है और उसको वो चीज़ें नहीं मिली हैं जो वो चाहती थी। अगर उसके अंदर प्रतिभा है तो उसको उस प्रतिभा को प्राप्त करने के लिए उसको ना तो मौके दिए गए, तो महिलाएँ हमेशा स्ट्रेस में रहीं। अगर वो हंसती है तो स्ट्रेस में, नहीं हंस रही है तो वो भी एक स्ट्रेस वाली बात है। एक तो वर्कलोड की वजह से उसको थकान लग रही है, लेकिन एक जो उसको ऊपर मेंटल स्ट्रेस है, मेंटल स्ट्रेस की वजह से वो थकान उसको आती है।
डॉक्टर साहब, जो ये मानसिक तनाव है, इससे बचने के लिए कुछ टिप्स आप अगर देना चाहें तो बहुत अच्छा होगा।
जी। हम किसी भी तरीके के तनाव में हैं, बहुत ज़्यादा वर्कलोड भी है, लेकिन हमें अपने लिए पहले तो अपने लिए थोड़ा सा समय ज़रूर देना चाहिए। महिलाओं को अपनी एक हॉबी को ज़रूर बनाए रखना चाहिए, क्योंकि वो उसके अंदर मन की इच्छा का कार्य है, तो वो उसको करने में उसको एक बहुत एक हैप्पीनेस की फीलिंग आएगी, उसकी थकान मिट जाएगी, उसमें उसकी थकान, वो थकान की बात और स्ट्रेस को भूल जाएगी। दूसरी चीज़ की प्रॉपर रेस्ट ले। रात के समय एक हेल्दी व्यक्ति के लिए अपनी पूरी स्लीप साइकिल को पूरा करने के लिए सात घंटे की नींद की आवश्यकता होती है। जब हमारी स्लीप साइकिल पूरी हो, सात घंटे मिनिमम नींद होनी चाहिए। अगर हम ठीक टाइम पे सोते हैं तो ठीक हमें कुछ समय बाद उसी टाइम पे नींद आएगी। हमारा मन शांत हो तो थोड़ी सी मेडिटेशन कर लेनी चाहिए।
अंत में क्या कहना चाहेंगी, क्या टिप्स उन्हें देना चाहेंगी इस बारे में?
टिप्स तो ये देना चाहूँगी कि आदमी एक दिन में ही नहीं स्वस्थ होता है। जो छोटा बच्चा है हमें उसका उसका भी ख्याल करना चाहिए। डॉक्टर के पास ले जाके बीच में उसके कीड़े वीड़े, जो कीड़े की दवाइयाँ होती हैं वो भी बच्चे को दिलानी चाहिए। उसको विटामिन्स और सप्लीमेंट में आयरन, लड़कियों को आयरन देना चाहिए। प्रॉपर वैक्सीनेशन होना चाहिए सबका। स्ट्रेस से दूर रहने के लिए थोड़ा सा जो है अपनी हॉबीज़ को डेवलप करें और मेडिटेशन करें। और समाज का भी दायित्व है कि महिलाओं को जो उनके ऊपर जो इतने ज़्यादा बर्डन है वो ना दें, उसके मिलजुल के काम करें। अपने घर में बेटे बेटी को बराबर जो जेंडर बेस्ड जो उनमें डिफ्रेंसिएशन होते हैं वो ना करें। उन दोनों, उन बच्चों को भी सिखाएँ कि दोनों का बराबर दायित्व है।
डॉक्टर साहब, ये तो बात हुई महिलाओं में कमजोरी और थकान की। यहाँ पर हम थोड़ा सा मूड चेंज करना चाहते हैं। हम जानते हैं कि आपकी हॉबी है लिखना, हम चाहते हैं कि हमारे श्रोताओं को आप अपनी कोई एक कविता सुनाएँ।
वैसे तो मैं लाई नहीं हूँ, पर एक कविता मुझे याद है इस समय, अपनी हत्या के खिलाफ। इसमें स्त्री से ही जुड़ी कविता है कि जैसे समाज के जो बंधन है उस, उसको उसको पनपने नहीं दे रहे हैं, वो फिर भी किस तरह से अपने समाज और अपने परिवार को महका रही है। अपनी हत्या के खिलाफ।
मुझे इस्तेमाल करना है ज़िंदगी को, मुझे इस्तेमाल करना है ज़िंदगी को अपने ही हाथों अपनी हत्या के खिलाफ। रोज़ उम्मीदों की देह पर उमकते नासूर मेरी हत्या की साजिश करते हैं, पर हर रात हर रात नीम अंधेरों के साथ सुर्ख सूरज के विचार विचलित होते मन की पीठ पर हाथ धरते हैं। मैं मैं अपनी जिद पर अड़ी ज़िंदगी को हर दिन गुलदान में सजा देती हूँ, ताकि महकता रहे घर भर, महकता रहे घर भर।
वाह, बहुत ही खूबसूरत कविता है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर गैरोला कि आप स्टूडियो में आई और आपने न केवल महिलाओं में थकान और कमजोरी के बारे में बताया, बल्कि एक अपनी खूबसूरत कविता भी सुनाई। बहुत बहुत शुक्रिया, आभार।